स्वागत है। मैं Sunil Pandey, all college information channel में आप सभी का स्वागत है। Bihar school examination board Patna intermediate नामांकन जो कि स्पॉट एडमिशन स्टार्ट हो गया है, ये ऑनलाइन करने के बाद कैसी प्रोसेस है और क्या प्रोसेस है, इसकी सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले बता दें कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आइए आपको हम बताते हैं कि किसका किसका पेमेंट कटेगा और कैसे पेमेंट कटेगा, कितना पेमेंट कटेगा, इसका क्या क्या प्रोसेस है, आप इसको कैसे अपना एडमिशन करा सकते हैं, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले बता दें कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी स्टूडेंट को बता देना चाहते हैं कि जो जो स्टूडेंट का अभी तक कोई भी लिस्ट में नाम नहीं आया था, उन सभी स्टूडेंट के लिए वो अपने ओ एफ एस साइट पे जाके, जो कि आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ओ एफ एस साइट पे जाके वहां पे अपना स्टूडेंट लॉगिन में जाके लॉगिन कीजिएगा। और इसके बाद नीचे में दिया रहेगा स्पॉट एडमिशन प्रिंट, वहां पे आप जाके अपना स्पॉट एडमिशन प्रिंट कीजिएगा, जिससे आप लोगों का स्पॉट एडमिशन के लिए वहां पर ब्लैंक फॉर्म निकल जाएगा, जिसमें नीचे आप लोगों को कॉलेज और स्ट्रीम के लिए सब्जेक्ट डालने के लिए आपको ऑप्शन दिया रहेगा, जो कि आप फॉर्म का दो तीन कॉपी लगा ली, निकाल लीजिएगा और उसमें से डाल लीजिएगा। आपको जिस कॉलेज में एडमिशन लेना होगा आप उस कॉलेज का नाम डालिएगा और आपको जिस फैकल्टी में एडमिशन लेना होगा उस फैकल्टी का नाम डालिएगा आप लोगों का। इसके बाद उस कॉलेज में जमा कीजिएगा। उसके बाद वो कॉलेज अपना मेरिट निकालेगा, कॉलेज के फॉर्म के हिसाब से वो अपना मेरिट निकालेगा। मेरिट निकालने के बाद अगर आप लोगों का उस मेरिट में नाम आया तो आप सभी स्टूडेंट का एडमिशन होगा। और जिस स्टूडेंट का किसी और कॉलेज में आ गया था लिस्ट में नाम, अगर उस कॉलेज में वो एडमिशन नहीं कराना चाहते हैं या बाय the way किसी कारणवश उनका एडमिशन छूट गया होगा या वो कहीं और एडमिशन करा चुके हैं और वहाँ पर वो सेटिस्फेक्शन नहीं है, अगर वो चाहते हैं कि उनका एडमिशन गवर्नमेंट कॉलेज में हो तो उसके लिए भी प्रोसेस है। वो एडमिशन कराने के लिए वो भी स्पॉट के लिए न्यू फॉर्म का ब्लैंक फॉर्म ओपन होगा, जो कि वहाँ पे आपको सारी डिटेल आपको डालना पड़ेगा। और वहाँ पे आपको ऑनलाइन में आपको सब्जेक्ट और कॉलेज नहीं डालना है, आप जो फॉर्म निकलेगा उसमें सब्जेक्ट और कॉलेज डाल के अपना सबमिट कीजिएगा। वहाँ पे आप लोगों का साढ़े तीन सौ पेमेंट का।
आप लोगों का थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आपका पेमेंट कटेगा, जो कि इसके बाद आप लोगों को जिस कॉलेज में आपका एडमिशन होगा उसमें आपको सेम प्रोसेस होगा, आपको जमा करना पड़ेगा। और जमा के हिसाब से आपका मार्क्स के हिसाब से सबसे पहले आप सभी लोग स्टूडेंट ये देख लीजिएगा कि आप जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो उसमें कितनी सीट खाली है और अभी कौन सा इस सब्जेक्ट में आप एडमिशन लेना चाहते हो उसमें अवेलेबल सीट है कि नहीं। जिस कॉलेज जिस फैकल्टी में आपका एडमिशन अवेलेबल होगा सीट उसी में आप अपना डालिएगा और इसके बाद उस कॉलेज का अपना मेरिट लिस्ट निकालेगा, फिर आपका एडमिशन होगा। अगर आप लोगों को कहीं भी प्रॉब्लम होता है स्पॉट एडमिशन या कॉलेज या यूनिवर्सिटी से जुड़ी कोई भी इंफॉर्मेशन जानने के लिए आप इस चैनल के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और आप लोगों को चौबीस घंटा के अंदर आप लोगों का रिप्लाई दिया जाएगा, क्योंकि ये कमेंट बॉक्स हम हमेशा पढ़ते रहते हैं। जिस जिस स्टूडेंट का आता है उसका रिप्लाई दिया जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए। आप लोगों को कहीं भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। धन्यवाद।